हेलो दोस्तों, एक बार आपका फिर से स्वागत है हमारे YouTube channel S K study point Mathura में। आज जो हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो है यूपी बोर्ड का एग्ज़ाम फॉर्मेट ट्वेल्थ क्लास के लिए। देखिए, ट्वेल्थ क्लास के लिए मैथमेटिक्स का एग्ज़ाम फॉर्मेट किस तरीके का होने वाला है वो हम आज इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो चलिए चलते हैं अपनी वीडियो की ओर। देख लेते हैं। वीडियो में मैंने एक क्वेश्चन पेपर आपके सामने रखा है। इस क्वेश्चन पेपर में ये जो क्वेश्चन पेपर है मैंने यूपी एमएसपी की साइड से लिया है, यानी उत्तर प्रदेश बोर्ड की साइड से लिया है। आप भी वहाँ पर जाकर देख सकते हैं यूपी एमएसपी, ठीक है। अगर आपको कोई आपत्ति होती है तो आप यूपी एमएसपी पर जाकर वहाँ पर फीडबैक दे सकते हैं अपना। मैं आपको बता दूं कि इस क्वेश्चन पेपर में आपको नौ क्वेश्चन मिलेंगे करने के लिए। इन नौ क्वेश्चनों में जो है सेवन, एट्थ और नाइन्थ, इन वाले क्वेश्चन में आपको एक एक चॉइस मिलेगा, यानी कि एक चॉइस से आपको करना होगा, दोनों में से कोई एक क्वेश्चन करना होगा। दो क्वेश्चन आपको इनमें मिलेंगे। अदर में किसी में आपको कोई किसी भी क्वेश्चन में छूट नहीं मिलेगी, आपको सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करने पड़ेंगे। इसमें नाइन क्वेश्चन होने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन के डिस्कस कर लेते हैं, क्वेश्चन किस तरीके से मिलेंगे। देखिए, पहले क्वेश्चन में आपको फिफ्थ क्वेश्चन मिलेंगे, यानी पहले वाले क्वेश्चन की अब बात करें तो इसमें पांच क्वेश्चन मिलेंगे। पांच जो हैं आपके मल्टीपल ऑप्शन होंगे। क्या होंगे? पांच जो है वो मल्टीपल ऑप्शन होंगे। सेकेंड क्वेश्चन की बात करूँ तो सेकंड क्वेश्चन में मल्टीपल ऑप्शन की कोई एम सी क्यू की कोई दिक्कत इसमें नहीं है, क्योंकि आपको इसमें वन वर्ड के हिसाब से आपको क्वेश्चन करने होंगे, यानी वन वर्ड होंगे सेकंड वाले में। तो इसमें भी आपके फाइव नंबर का रहेगा, पाँच ही क्वेश्चन रहेंगे, एक एक नंबर का है, ठीक है। थर्ड की बात करें, थर्ड में क्या है कि प्रत्येक क्वेश्चन दो नंबर का रहेगा, प्रत्येक क्वेश्चन दो नंबर का रहेगा और इसमें जो क्वेश्चन रहेंगे आपके फोर्थ रहेंगे, यानी कि एट्थ मार्क्स का आपका थर्ड वाला क्वेश्चन रहेगा, एट्थ मार्क्स, ठीक है। अभी हम बात करते हैं फोर्थ वाले की। तो देखिए फोर्थ में भी सिमिलर है, फोर्थ में भी आपका दो दो नंबर का क्वेश्चन रहेगा, फोर्थ ही क्वेश्चन होंगे, तो ये भी एट मार्क्स का रहेगा आपके सामने, ठीक है। अभी हम फिफ्थ की बात करें तो फिफ्थ में क्या है, पांच ही क्वेश्चन रहेंगे, एक क्वेश्चन पाँच नंबर का रहेगा, तो ये ट्वेंटी फाइव मार्क्स का रहेगा। फिफ्थ वाला क्वेश्चन जो है आपका ट्वेंटी मार्क्स का रहेगा, ओके। आप देखें <clears throat> यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात करूं तो सेम सिक्स क्वेश्चन है, यानी कि फाइव नंबर का एक क्वेश्चन रहेगा, फाइव ही क्वेश्चन रहेंगे, यानी कि ट्वेंटी फाइव मार्क्स का रहेगा, ओके। यहाँ पर आप देख लेते हैं, हम क्वेश्चन नंबर सेवन को देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन में क्या है, आपको दो क्वेश्चन मिलेंगे, एक करना होगा और एक क्वेश्चन जो है वो एट नंबर का रहेगा, तो यहाँ से एट का सेम सेम रहेगा आपका एट्थ वाला। इसमें भी दो क्वेश्चन रहेंगे, एक करना होगा, एट मार्क्स का एक होगा और आंसर भी यहाँ पर आपका एट आएगा, क्योंकि एक क्वेश्चन आपका एट मार्क्स का होगा। सेम सेम नाइन में है तो आठ नंबर का यहाँ से मिलेगा आपको। अब बात कर लेता हूँ टोटल मार्क्स की। तो देखें मैं यहाँ पर क्वेश्चन लिख देता हूँ, क्वेश्चन यहाँ पर लिख देता हूँ और कितने आपको मिलेंगे, ठीक है। यहाँ पर मैं लिख देता हूँ क्वेश्चन नंबर लिख देता हूँ, क्वेश्चन नंबर लिख देता हूँ, क्लियर। तो देखें पहले क्वेश्चन में आपको फाइव क्वेश्चन मिलेंगे, ठीक है, और यहाँ पर मार्क्स लिख देता हूँ, ये मार्क्स लिख देता हूँ। तो पहले पहले जो क्वेश्चन है आपका, पहले क्वेश्चन फाइव क्वेश्चन मिलेंगे जो कि एम सी क्यू होंगे और पाँच ही नंबर के वो रहेंगे, यानी कि एक क्वेश्चन आपको पाँच नंबर का मिलेगा, सॉरी एक क्वेश्चन एक नंबर का मिलेगा, तो आपको यहाँ पाँच क्वेश्चन पाँच नंबर के हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर दो की बात करें तो क्वेश्चन नंबर दो में हम जब देखेंगे, क्वेश्चन नंबर दो में हमें देखिए पाँच ही क्वेश्चन मिलेंगे, वन वर्ड रहेंगे, एक नंबर का एक रहेगा, तो यहाँ पर आपको पाँच क्वेश्चन मिलेंगे, पाँच क्वेश्चन मिलेंगे और पाँच नंबर के हो जाएंगे। थर्ड वाले में आप देख पाएंगे, थर्ड वाले में भी आपको फोर क्वेश्चन मिलेंगे, एक जो है दो नंबर का रहेगा, तो आपके टोटल मार्क्स जो रहेंगे वो एट हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे, एट। सेम फोर्थ फोर्थ वाले में आप देखेंगे तो चार क्वेश्चन मिलेंगे, एक दो नंबर का रहेगा, यानी कि आठ का हो जाएगा। ओके, अब हम पाँच की बात करेंगे तो पांचवा क्वेश्चन जो है आपका फिफ्थ, एक क्वेश्चन इसमें पाँच नंबर का रहेगा, पाँच ही क्वेश्चन आपको इसमें मिलेंगे, तो आपका जो हो जाएगा ये ट्वेंटी फाइव का हो जाएगा। ओके, अब सिक्स की बात करेंगे तो सिक्स में देखें, सिक्स में भी आपको फाइव क्वेश्चन मिलेंगे, पर क्वेश्चन फाइव का होगा, तो यहाँ पर आपको जो मिलेंगे twenty five marks. Okay, seven की बात करें, इसमें आपको जो क्वेश्चन मिलेंगे वो दो, आपको करना होगा एक, यानी कि अटेम्प्ट क्या करना होगा यहाँ पर एक, तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ अटेम्प्ट एक रहेगा और एक क्वेश्चन जो है वो एट मार्क्स का रहेगा, तो यहाँ से आपको एक मिलेगा। ओके, सेम प्रोसेस रहेगा एट के लिए, एट में भी आपको क्वेश्चन मिलेंगे दो, अटेम्प्ट करना होगा एक, और यहाँ पर एक जो है वो आठ नंबर का रहेगा, तो आपका यहाँ पर भी आठ नंबर का। ओके, यहाँ पर सेम नौ, तो नौ में भी देख लेते हैं, दो क्वेश्चन आपको मिलेंगे, करना होगा एक, ठीक है, आठ नंबर का एक क्वेश्चन, तो यहाँ पर आठ आपके हो गए। तो ये तो रहेंगे आपके टोटल मार्क्स। तो ये टोटल हम मैच कर लेते हैं, यहाँ पर देखें तो ये हो गया आपका टेन, ये हो गया आपका सिक्सटीन, ये हो गया फिफ्टी और ये हो गया आपका ट्वेंटी फोर। तो देखिए ट्वेंटी फोर, ठीक है, फिफ्टी, टेन और यहाँ पर सिक्सटीन। तो जब मैं इन दोनों को मिलाऊंगा आपको फोर्टी मिलेगा और इन दोनों को मिलाऊंगा तो आपको सिक्सटी मिलेगा, यानी कि मार्क्स तो हो गए आपके हंड्रेड, मार्क्स हो जाएंगे आपके हंड्रेड। तो इस तरीके से आपको पेपर फॉर्मेट मिलेगा पूरा। देख लेते हैं, पहले क्वेश्चन में आपको पांच क्वेश्चन मिलेंगे, पहले वाले में पांच क्वेश्चन मिलेंगे, दूसरे वाले में पांच मिलेंगे, तीसरे वाले में फोर्थ यानी कि चार मिलेंगे, चौथे वाले में चार मिलेंगे, पांचवें वाले में पाँच, छठवें वाले में पाँच, ठीक है, सातवें, आठवें और नौवें में आपको एक एक क्वेश्चन मिलने वाला है, एक एक क्वेश्चन मिलने वाला है। तो ये क्वेश्चन रहेंगे आपके, ठीक है। तो ये पेपर का फॉर्मेट इस तरीके से रहेगा आपका। अगर आपको पेपर चाहिए तो पेपर का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, पेपर वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये थी आज की हमारी इन्फॉर्मेशन ट्वेल्थ क्लास के मैथमेटिक्स के पेपर के लिए। अगर आपको हमारी इन्फॉर्मेशन सही लगी हो तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और फ्रेंड्स को शेयर कर सकते हैं। Thank you for keep watching.